Hi everyone, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे B.Sc Economics के बारे में, जो ऑनर्स में हम सब्जेक्ट पढ़ते हैं। तो ये आज की वीडियो B.Sc Economics Hons के ऊपर होने वाली है, ठीक है। इस वीडियो में हम पढ़ेंगे जैसे duration, eligibility process, admission process, course की कितनी salary होती है, कितनी फ़ीस होती है, job position, recruiting companies, right. लेकिन उससे पहले कुछ मेन पॉइंट जो सबसे इम्पॉर्टेंट है कि B.Sc Economics क्यों ऑप्ट करें बच्चे, जहाँ दूसरी चीज़ ये है कि B.Sc Economics में होता क्या है। तो सबसे पहले मैं आपको थोड़ा सा ब्रीफ कंसेप्चुअल समझा देती हूँ कि बीएससी क्या, जो आपका B.Sc Economics है ऑनर्स में, वो आपको क्या पढ़ाएंगे। तो इसके अंदर ज़्यादातर आपको पढ़ाया जाता है कि जैसे एक इकॉनमी में कैसे गुड्स और सर्विसेज की प्रोडक्शन की जाती है, कैसे डिस्ट्रीब्यूशन करें, कैसे कंजप्शन करें, राइट। दूसरी चीज़ है कि इनका मेन यही मोटिव होता है, उनका मोटिव मोटो यही यही होता है कि आपको एनालिटिक और कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग बताएं जितने भी इसके अंदर सब्जेक्ट्स आप पढ़ेंगे, ठीक है, सो that आप एक अच्छी, आपके अंदर अच्छी एबिलिटी आ सके गुड्स और सर्विसेज को संभालने की, ठीक है। तो ये था कि आप इस कोर्स में क्या मेन आपका मोटिव क्या रहेगा, ठीक है। अब बात करते हैं कि आप किनको ये ऑप्ट चूज़ करना चाहिए, ऑप्ट करना चाहिए। तो सबसे पहले जिनका इंटरेस्ट तो इकोनॉमिक्स में है, डेफिनेटली वो इस कोर्स की तरफ जा सकते हैं, ठीक है। दूसरी चीज़ है कि अगर आप बच्चे जो है अपना इकोनॉमिक एक, इकोनॉमिक प्लानिंग और मैनेजमेंट में अगर वो अपना करियर बनाना चाहते हैं या इंडियन इकोनॉमिक सर्विसेज में अपना करियर बनाना चाहते हैं, तो ये कोर्स उन बच्चों के लिए है। अब हम आगे बात करेंगे duration के बारे में। तो कोर्स की duration के बारे में देखा जाए तो थ्री इयर्स का आपका अंडर ग्रेजुएट कोर्स है, जिसके अंदर आपको सिक्स सेमेस्टर्स मिल जाएंगे, ठीक है। अगर Eligibility क्राइटेरिया की बात की जाए तो फिफ्टी परसेंट मार्क्स आपके रिक्वायर्ड हैं आपके प्लस टू क्लास में, ठीक है। एडमिशन प्रोसेस की बात की जाए तो मेरिट के बेस पर भी हो जाती है और जहाँ तो आपका एंट्रेंस एग्ज़ाम रहेगा, और डिपेंड करता है कि आप किस कॉलेज या यूनिवर्सिटी से इसको आप करना चाह रहे हो, ठीक है। अगर बात की जाए कोर्स की स्टार्टिंग salary की, कि आपको स्टा-, स्टार्टिंग salary कितनी आपकी लग सकती है पर मंथ, तो आपकी बारह हज़ार से लेकर पंद्रह हज़ार के बीच बीच आपकी ये होगी स्टार्टिंग salary. सब्जेक्ट्स की बात की जाए तो जैसे introduction to economics, theory of firm, cost and revenue, Indian public finance, equations and graphs, investment, trade cycles, stock exchange etcetera आपके ये सब्जेक्ट्स रहेंगे, ठीक है। इसके अंदर टॉपिक्स या सब्जेक्ट्स आप कह सकते हो। अगर आगे बात करें हम जॉब पोजीशन के बारे में, तो जैसे इसके अंदर आप रिसर्चर लग सकते हो, आप ट्यूटर लग सकते हो, इकोनॉमिक एडवाइज़र, कंटेंट डेवलपर लग सकते हो, ठीक है। तो ये आपकी जॉब पोजीशंस रहेंगी। अगर बात की जाए recruiting companies की, top recruiting companies की, जैसे रिलायंस, आईसीआई बैंक, पॉलिसी बाजार और ऐसे भी बहुत सारी कंपनीज़ हैं जो हायर कर लेती हैं, ठीक है। इसी के साथ ये वीडियो ख़त्म होती है। अगर आपको फ्रेंड्स कोई किसी भी कोई डाउट है या कोई क्वेरी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। एंड वन थिंग और, अगर आपको किसी भी पर्टिकुलर वीडियो के साथ रिलेटेड वीडियोस चाहिए तो आप मुझे वो भी कमेंट कर कर बता सकते हैं। एंड अगर आपको COURSES के साथ रिलेटेड वीडियोस देखनी है, आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।